Hello super learners, how are you all? I really hope कि आप सब एकदम फिट फाइन और बढ़िया हो। इस पूरे वीडियो में हम कवर करने वाले हैं heredity and evolution, जो Class 10 science Maharashtra Board के Science 2 का चैप्टर नंबर 1 है। इस वीडियो में हम उसको पूरा का पूरा कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और नोट्स सभी के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, तो आप जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ स्टूडेंट्स, हमारा एक Telegram चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उस Telegram चैनल पे काफी सारे लाइव क्लासेस और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं डालते रहता हूं टाइम टू टाइम, तो उसको ज्वाइन जरूर कर लेना। एंड हाँ, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना एंड अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। Let's get started with the video. Chapter जो हम स्टार्ट कर रहे हैं heredity and evolution, ये Science 2 का आपका पहला चैप्टर है। इस चैनल पे सारा सिलेबस कवर करने वाले हैं हम, तो आप डिस्क्रिप्शन में एक बार लिंक चेक कर सकते हो कि कौन से कौन से चैप्टर मैंने ऑलरेडी कवर कर लिया है। स्टार्ट करते हैं। Heredity, सबसे पहले इस वर्ड का मतलब समझते हैं। Heredity is passing on of physical और mental characteristics genetically from one generation to another generation. अगर मैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक, जैसे कि मैं कैसा दिख रहा हूं, मेरी हाइट कैसी है, मेरे बाल कैसे हैं, जो भी फिजिकली हम देख सकते हैं, मेंटल कैरेक्टरिस्टिक, मैं मेरा स्वभाव कैसा है, ठीक है, मैं बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता हूँ या नहीं, मैं नर्वस रहता हूँ, तो जो भी मेंटल कैरेक्टरिस्टिक है जेनेटिकली जब हम ट्रांसफर करते हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, तो हम उसको Heredity कहते हैं। अब देखो, हमें एक चीज पता है कि हमारा जो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए, वो है सेल। तो cell is the basic unit of life. अब सेल के अंदर होता है एक सेंट्रल कंट्रोलिंग यूनिट जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं। ये वाले मैं चीज तुम्हें समझा रहा हूं, ठीक है। और उसके अंदर थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम क्या कहते हैं, क्रोमोसोम कहते हैं। अब ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है ये dna के ऊपर ऐसे लपेटा होता है, ठीक है। तो अगर मैं इसको ऐसे खोलता हूं, जो क्रोमोसोम के ऊपर जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, अगर इस थ्रेड को मैं ऐसे खोलता हूं तो जो मुझे मिलता है वो मुझे मिलता है dna. और अगर इस dna का, मान लेते हैं कि एक बड़ा सा dna का टुकड़ा है मेरे पास, मान लेते हैं ये मेरे पास एक पूरा सा dna है, और यहां पे जहां पे मैंने रेड कलर से हाईलाइट किया है, बस मैं एक छोटा सा स्पेसिफिक पार्ट अगर मैं काट लेता हूं तो वो जो मुझे मिलेगा वो होगा gene. तो gene क्या है? Segment of DNA is called as gene. और यहां पे और ज्यादा अच्छे से हम इसको बता सकते हैं, functional segment of DNA is called as gene, हम ऐसा कह सकते हैं, जिसका कुछ फंक्शन है। अब जो dna हमारा, वो हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स को कंट्रोल करता है, मगर किसकी मदद से? gene की मदद से। थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक्स को समझते हैं। अब जो तुम्हारा gene है वो कंट्रोल करता है तुम्हारे बॉडी के स्ट्रक्चर, फंक्शन के और सेल के बाकी जो भी चीजें उन सभी चीजों को वो कंट्रोल करता है। अभी ध्यान से सुनना, एक क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Heredity is passing on of dash characteristic genetically from one generation to another generation. यहीं पे मैं बता देना चाहता हूं कि तुम्हारा जो साइंस का पेपर होता है उसमें क्वेश्चन नंबर 1 होता है MCQ, multiple choice question, and that's the reason कि मैं यहाँ पे तुम्हें कुछ क्वेश्चंस देता हूं जो तुम सॉल्व करोगे तो तुम्हारी थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी।
आगे बढ़ते हैं। तुम्हें इसका जवाब वैसे कमेंट में बताना है, पहले क्वेश्चन का एबीसी जो भी है तुम नीचे कमेंट में बता सकते हो आंसर, ठीक है। अब समझते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक मतलब क्या होता है। जैसे कि एक बच्चा है मान लो यहाँ पे, इसका कोई भी detectable feature, any detectable feature is called as character. जो भी चीज मैं डिटेक्ट कर रहा हूँ, जैसे इसके बाल, इसकी आंखें, इसका हाइट, जो मैं डिटेक्ट कर पा रहा हूँ, अच्छे से समझते हैं। अभी यहां पे अगर मैं किसी कैरेक्टर की बात करूंगा तो तुम इजीली बता सकते हो कि यहां पे जिस कैरेक्टर के बारे में बात हो रहा है वो है हाइट। तो यहां पे एक इंसान है जिसकी हाइट थोड़ी लंबी है, तुम देख सकते हो कि एक इंसान है जो थोड़ा लंबा है। माइक को थोड़ा मैं एडजस्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है, ओके। यहाँ पे तुम देख सकते हो एक इंसान थोड़ा लंबा है, दूसरा शॉर्ट है। तो यहाँ पे जिस कैरेक्टर के बारे में मैं बात कर रहा हूं वो कैरेक्टर क्या है मेरा, हाइट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे तुम देख सकते हो मैं स्किन कलर के बारे में बात कर सकता हूं, मैं स्किन के बारे में बात कर रहा हूं कि एक इंसान थोड़ा फेयर है, दूसरा थोड़ा डार्क है। फिर मैं यहाँ पे एक चीज कह सकता हूं इन दोनों एग्जाम्पल से, ज्यादा एग्जाम्पल लेने की कोई जरूरत नहीं है, कि बहुत सारे पॉसिबिलिटी हो सकते हैं कैरेक्टर के। कोई इंसान लंबा हो सकता है, कोई छोटा हो सकता है, कोई थोड़ा सांवला हो सकता है, कोई थोड़ा गोरा हो सकता है। तो the different possibility of the character, character के जो अलग अलग पॉसिबिलिटीज होते हैं उसको हम ट्रेट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? कैरेक्टर के अलग अलग पॉसिबिलिटी को हम लोग ट्रेट्स कहते हैं। खैर ये सारी चीजें तुमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा था। तो कैरेक्टर मान लेते हैं हाइट है तो ट्रेट हो सकता है टॉल शॉर्ट, इसकी पॉसिबिलिटी। स्किन कलर फेयर है तो स्किन कलर तो कैरेक्टर है तो ट्रेट हो सकता है फेयर डार्क एक्सेट्रा जो भी हो। आई कलर कैरेक्टर है तो ब्लू ब्लैक और जो भी कलर हो सकते हैं वो उसकी पॉसिबिलिटी है। ये क्लियर हो गया। अब जो ट्रेट्स होते हैं वो कई बार मेंटल भी होते हैं और फिजिकल तो होते ही। मेंटल मतलब मैंने कहा ना कि मैं कितना काम हूं या फिर मुझे कितने जल्दी गुस्सा आता है, मेरा स्वभाव कैसा है, एक्स वाई जेड, ठीक है। तो trait can be mental as well as it can be physical. यहां तक क्लियर है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और ट्रेट्स जो होता है वो कंट्रोल किए जाते हैं जीन्स द्वारा, जैसा कि मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था। हमने एक चीज सीखा है कि जो क्रोमोसोम होता है, नाइन्थ स्टैंडर्ड में हमने सीखा था कि वो हमेशा पेयर में आता है। अगर क्रोमोसोम पेयर में आ रहा है और हमें एक बात पता है, ध्यान से समझना, कि ये हमारा क्रोमोसोम है लेट से, ठीक है। तो क्रोमोसोम के ऊपर क्या होता है भाई साहब, क्रोमोसोम के ऊपर dna लपेटा होता है, मतलब इसके ऊपर जेनेटिक कोड होगा, ठीक है। और अगर क्रोमोसोम पेयर में आ रहा है तो ये जो हमारा dna है ये भी पेयर में आएगा, मतलब इसके ऊपर जो जेनेटिक कोड है, मैं सिंपली मैं कहना चाह रहा हूं, वो भी पेयर में आएगा। ये बात समझना। वैसे जब सेम टाइप के क्रोमोसोम होते हैं तो हम लोग होमोलोगस क्रोमोसोम कहते हैं, कि आपने नाइन्थ में पढ़ा है हेरिडिटी एंड वेरिएशन चैप्टर में। आगे बढ़ते हैं और ये मैंने तुम्हें बता दिया, एक इंसान के अंदर बहुत सारे सेल्स होते हैं और हर एक सेल के अंदर 46 क्रोमोसोम होते हैं, तुम्हें ये भी पता होगा। और ये 23 के पेयर्स में होते हैं, जिसमें 22 क्रोमोसोम ऑटोसोम्स होते हैं और एक क्रोमोसोम सेक्स क्रोमोसोम होता है। मेल के अंदर एक्स वाई होता है तो वाई जो है वो मेलनेस डिसाइड करता है, और फीमेल के अंदर एक्स एक्स होता है तो वो क्या होती है, फीमेल होती है। ये सब हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी पढ़ रखा है।
सिंपल सा एक क्वेश्चन है, each cell has dash chromosome, तुम्हें नीचे कमेंट करके बताना आंसर, प्रैक्टिस के लिए है। तीसरा question, which of the following is are always present in pair, तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है कि gene, chromosome, both A and C या फिर आरएनए, क्या इसका सही जवाब है। और अब हम एक इंपॉर्टेंट चीज पढ़ते हैं, इसके बारे में हमने हल्का सा नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा था, लेकिन अभी थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना है। स्ट्रक्चर ऑफ dna, हम स्ट्रक्चर ऑफ आरएनए भी पढ़ेंगे, क्योंकि जब ये सारी चीजें हमारा एक बार रिवीजन हो जाएगा ना अच्छे से, तब हम आगे की चीजों को बहुत बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे। सबसे पहले dna का फुल फॉर्म है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ये हम सबको पता है। इसको इन्वेंट किया था वैटसन एंड क्रिक ने, ये मॉडल दिया था, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर। अगर मैं इसको ऐसे थोड़ा खोल देता हूं तो मुझे एक लैडर की तरह मिलेगा, या फिर एक लैडर को मैं इस तरीके से ट्विस्ट करता हूं तो मुझे dna का स्ट्रक्चर मिलेगा। dna जो बना होता है वो तीन इंपॉर्टेंट चीजों से बना होता है, पेंटोज शुगर, फॉस्फेट और नाइट्रोजन बेसिस। तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं, पेंटोज शुगर, फॉस्फेट और नाइट्रोजन बेसिस। एक एक करके सबके बारे में बात करते हैं। ये है एक dna का बैकबोन। अगर तुम यहाँ पे देखोगे तो तुम्हें दिख रहा होगा एक पेंटोज शुगर है, फिर एक फॉस्फेट है, फिर एक पेंटोज शुगर है, फिर एक फॉस्फेट है, फिर एक पेंटोज शुगर है, फिर एक फॉस्फेट है, एंड सो ऑन। ठीक है, DNA backbone is made up of pentose sugar and phosphoric acid, जिसको हम फॉस्फेट कह रहे हैं। अब यहां पे जो तुम्हें एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, सेम वैसा ही दूसरा एक स्ट्रक्चर होता है, आगे बताऊंगा मैं। लेकिन हमने कहा था कि पेंटोज शुगर फॉस्फेट के अलावा एक चीज और है जिसको हम नाइट्रोजन बेसिस कहते हैं। तो नाइट्रोजन बेसिस हमारे पास चार प्रकार के होते हैं अगर हम dna की बात करें तो। एक होता है एडिनिन, दूसरा होता है guanine, cytosine and thymine, A G C T. अब ध्यान से सुनना, यहां पे अगर तुम स्ट्रक्चर देखोगे, ये वाला मैं तुम्हें बताता हूं, लेकिन अगर तुम स्ट्रक्चर देखोगे तो यहां पे तुम्हें शुगर का ऐसा सीधा दिख रहा होगा और यहां पे ऐसा उल्टा दिख रहा होगा। मतलब ऐसा हम कह सकते हैं कि अगर यहां पे हमारे पास फाइव है और यहां पे हमारे पास अगर थ्री है, तो हम कहेंगे कि यहां पे हमारे पास फाइव है और यहां पे हमारे पास थ्री है, उल्टा है। ठीक है, ऐसा हम कहते हैं। अब जो एडिनिन है, ठीक है, जो एडिनिन है ए, वो हमेशा पेयर करता है थाइमिन के साथ in DNA by two hydrogen bond. Similarly जो गॉनिन है, यहां पे तुम देख सकते हो गॉनिन और साइटोसिन बचा हुआ है, तो जो गॉनिन है वो हमेशा साइटोसिन के साथ पेयर करता है बाय थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। मूविंग फर्दर बच्चों, यहां पे तुम देख सकते हो कि मेरे पास एक पेंटोज शुगर है और मेरे पास एक नाइट्रोजन बेस है। इन दोनों को मिला करके जो मुझे मिलता है उसको मैं कहता हूं न्यूक्लियोसाइड। अगला ध्यान से सुनना, अब ये जो मेरे पास न्यूक्लियोसाइड है एक, ठीक है, उसके साथ अगर मैं एक फॉस्फेट को जोड़ दूं, न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट, तो मुझे मिलता है जो है वो न्यूक्लियोटाइड। यहां पे हम एक चीज और देख सकते हैं कि ये सेम न्यूक्लियोटाइड बार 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 रिपीट हो रहा है, बार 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 रिपीट हो रहा है in a molecule of DNA. Question है, DNA is made up of dash pentose sugar, phosphate, nitrogen bases, all of this. तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है।
और अब हमें जो करना है वो है स्ट्रक्चर ऑफ आरएनए। आरएनए का मतलब होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। ये हमारा सेकेंड इंपॉर्टेंट न्यूक्लिक एसिड होता है हमारे सेल में। पहला जो इंपॉर्टेंट न्यूक्लिक एसिड है वो हमारा dna था, सेकेंड ये है। और आरएनए जो होता है वो डबल स्ट्रैंडेड नहीं होता, उसमें दो स्ट्रैंड नहीं होता, वो एक सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। आरएनए का जो बैकबोन होता है वो भी pentose sugar and phosphoric acid से ही बना होता है, made up of pentose sugar and phosphoric acid, जैसा हमने देखा था। इसमें भी चार प्रकार के नाइट्रोजन बेसेस होते हैं, adenine, guanine, cytosine and thymine. नहीं, thymine is replaced by uracil अगर हम आरएनए की बात करते हैं तो, ठीक है। अब यहां पे तुम देख सकते हो एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, यूरासिल, इस तरीके से एक आरएनए हमारे पास है। आरएनए बेसिकली तीन प्रकार का हो सकता है। एमआरएनए जिसको हम मैसेंजर आरएनए कहते हैं, नाइन्थ में पढ़ा है हमने। RRNA ribosomal RNA, tRNA transfer RNA. वैसे नाइन्थ स्टैंडर्ड में तुमने और भी बहुत कुछ पढ़ा है, लेकिन यहां पे मैं तुम्हें खाली वही बता रहा हूं जो तुम्हें इस चैप्टर को समझने के लिए जरूरी है। अभी एक एक करके समझते हैं एमआरएनए क्या होता है, आरआरएनए क्या होता है, टीआरएनए क्या होता है। इससे पहले कि हम ये चीज समझें, हमें एक चीज समझना पड़ेगा कि हम ये सब पढ़ क्यों रहे हैं। देखो, मैंने तुम्हें बताया कि जो dna होता है वो gene की मदद से कैरेक्टर्स को कंट्रोल करता है, लेकिन ये dna या फिर gene अकेला कर नहीं पाएगा। उसके लिए हमारा जो gene होता है वो प्रोटीन प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अब प्रोटीन प्रोड्यूस करने के लिए जो हमारा dna है, उसका जो सेगमेंट gene है, dna का सेगमेंट है gene, ठीक है, उसको हेल्प चाहिए होता है आरएनए का, इसलिए हम ये सब पढ़ रहे हैं, ठीक है। अभी ध्यान से सुनना, जेनेटिक कोड के बारे में बात कर रहा हूं। अब यहां पे अगर तुम्हें मैं एक dna दिखाता हूं, ठीक है, तो इस dna पे तुम सीधे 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 तुम्हें दिख रहा होगा कि एक जेनेटिक कोड है। Can you people see this? इस dna पे एक जेनेटिक कोड है, A T G C C C G T A. अभी तुम्हें समझ में आएगा। मान लो कि हमारे पास एक सेल है, सेल के अंदर ग्रीन कलर से मैंने न्यूक्लियस दिखाया है और उसके अंदर क्या है, हमारे पास एक dna का टुकड़ा है। अब इस dna के हिसाब से, ये dna जो है उसके कोडिंग के हिसाब से मुझे एक एमआरएनए मिलेगा। मैं तुम्हें बताऊंगा कैसे बनता है आगे चल के। तो dna से ही बनता है हमारा एमआरएनए। तो इस पे जो भी मैसेजेस थे इस dna पे, वही मैसेज यहां पे भी आरएनए पे भी होगा, क्योंकि यहां से ही कोड कॉपी हो रहा है, राइट। तो मैं क्या कहूंगा मैसेंजर आरएनए के बारे में, एमआरएनए क्या होता है लिखूंगा मैं। mRNA carries the information of protein synthesis. mRNA मेरा प्रोटीन सिंथेसिस का इंफॉर्मेशन कैरी करता है फ्रॉम gene, मतलब कि हमारा dna का एक छोटा सा टुकड़ा, in the nucleus to the ribosome in the cytoplasm which produces protein. बाकी थोड़ी सी जो लाइन है वो तुम्हें थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब हमारा जो अगला वाला है वो है आरआरएनए। ध्यान से समझना, ये हमारा एक सेल है, सेल के अंदर हमने dna से एक आर एमआरएनए बना लिया है। इसके बाजू में एक पार्ट होता है, इसको बोला जाता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसके बारे में भी तुमने लोअर स्टैंडर्ड्स में पढ़ा होगा। और इसमें तुम्हें छोटे छोटे डॉट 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 जैसे दिख रही है, इसको हम लोग राइबोसोम बोलते हैं। ये जो हमारा राइबोसोम है वो उसके अंदर बहुत सारे आरएनए होते हैं और राइबोसोम को हम फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन भी कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर होता है, राइबोसोम के अंदर होता है आरआरएनए। आरआरएनए है हमारा राइबोसोमल आरएनए। अभी ध्यान से सुनना, ribosomal RNA, the molecule of RNA which is a component of ribosome organelle, जो राइबोसोम के अंदर होता है, और राइबोसोम परफॉर्म करता है फंक्शन ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस। बहुत क्लियर, ये तुम लिख लेना। तीसरा वाला इंपॉर्टेंट लाइन जो हमें समझना है वो है अब टीआरएनए के बारे में। अब देखो, हमारा जो ये एमआरएनए था वो मान लेते हैं राइबोसोम तक चला गया, ठीक है। अब हमारे सेल के अंदर क्या होने वाला है, प्रोटीन सिंथेसिस होने वाला है, लेकिन प्रोटीन बनने के लिए चाहिए होता है अमाइनो एसिड्स, अमीनो एसिड्स चाहिए होता है। ये जो अमीनो एसिड होता है ये हमारे सेल में बिखरा पड़ा होता है। अब इस अमीनो एसिड को एक टीआरएनए, ये मान लेते हैं कि अभी जो प्रकट हुए वो हमारे एक टीआरएनए है, इसका काम है कि इसको उठा करके सही जगह पे एमआरएनए पे प्लेस करना, जो कि राइबोसोम पे है। ये टीआरएनए का काम है। क्या बोला मैंने? टीआरएनए का काम है कि सेल के साइटोप्लाज्म में जो अमीनो एसिड्स है उसको सही जगह तक पहुंचाना। कैसे लिखेंगे वो देखना। The RNA molecule which according to the message of mRNA, एक आरएनए का मॉलिक्यूल है जो मैसेज, जो भी एमआरएनए पे जो मैसेज है, मैसेंजर आरएनए पे, उसके हिसाब से अमाइनो एसिड को कैरी करता है राइबोसोम तक, उसको हम टीआरएनए कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं? ट्रांसफर आरएनए कहते हैं। और जो मैंने स्टार्टिंग में तुम्हें एक चीज बताया था, देखो एमआरएनए में, यहाँ पे मैंने तुम्हें एक छोटी सी बात बताई थी कि from the gene nucleus to the ribosome of the cytoplasm which produces protein, उसका मतलब ये था कि हम कह रहे थे कि ये जो एमआरएनए है वो बनने के बाद यहां से राइबोसोम तक चला जाए। Is it clear? चलिए, तो टीआरएनए भी हमने पढ़ लिया बहुत अच्छी तरीके से और ये भी हमें क्रिस्टल क्लियर है। कुछ क्वेश्चन है, in RNA instead of thymine it has dash, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। छठा question, which of the following is single stranded, इसका भी आंसर तुम्हें नीचे कमेंट्स में बताना है। अब जिस चीज को हमें पढ़ना है उसको कहा जाता है प्रोटीन सिंथेसिस। प्रोटीन सिंथेसिस, इसी को हम सेंट्रल डॉगमा भी कहते हैं और यहां से हमारा चैप्टर स्टार्ट है ऑलमोस्ट। तो प्रोटीन सिंथेसिस के कुछ बेसिक स्टेप्स होते हैं, अगर तुम देखोगे तो ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन और ट्रांसलोकेशन, ये तीनों स्टेप्स को हमें अच्छे से समझना है और हमारा काम हो जाएगा। Heredity वाला पार्ट, फिर हमें इवोल्यूशन पढ़ना होगा। तो देखो, मैंने आपको कहा कि dna जो है वो प्रोड्यूस करता है प्रोटीन, ठीक है, किसके मदद से? आरएनए के मदद से। इसी प्रोसेस को हम कहते हैं central dogma. DNA produces protein with the help of RNA which is called as central dogma. इसको याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। अब हमारा जो ये सेल है उसके अंदर एक मान लेते हैं एक dna का टुकड़ा है जिसको हम gene बोलेंगे और उसके अंदर इस तरीके की कुछ तो कोडिंग होगी। अब इस कोडिंग के हिसाब से क्या होता है, एक एमआरएनए बनता है, इसको हमने ऑलरेडी देख लिया है। तो mRNA is produced as per sequence of nucleotides. अभी हमें पता है कि हमारे dna में क्या था, ऐसे न्यूक्लियोटाइड्स बार बार रिपीट हो रहा था न्यूक्लियोटाइड्स। तो एमआरएनए जो है वो हमारे dna के अंदर के न्यूक्लियोटाइड्स के सीक्वेंस के हिसाब से ही बनता है, मैंने आपको बताया था। उसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। इस प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। अब ये होता कैसे, थोड़ा डिटेल में समझते हैं। वैसे इतना डिटेल में आपको लिखना नहीं है, बट थोड़ा समझते हैं। ये वाला आपको डेफिनेशन याद रखना है। देखो ये हमारा dna का एक स्ट्रैंड है, इमेजिन करो। The two strands of DNA will separate from each other. तो यहां पे तुम देख सकते हो कि ये जो स्ट्रैंड है dna का, ये थोड़ा सा सेपरेट हुआ है एक दूसरे से। अभी हमें पता है कि हमारे dna के दो स्ट्रैंड में से, ठीक है, इस प्रोसेस के लिए हमें एमआरएनए चाहिए जो सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, तो खाली एक स्ट्रैंड यूज होगा, ठीक है। दो स्ट्रैंड है dna का, उसमें से खाली एक स्ट्रैंड यूज होगा। Only one of the two strand will be used in this process. और जो स्ट्रैंड यूज होगा वो उसको हम कहते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड। अगला ध्यान से सुनना। अभी the sequence of nucleotides in mRNA being produced is always complementary to the DNA strand used for the synthesis. इस लाइन का मतलब मैं तुम्हें समझाता हूं। मान लो कि हमारा ये वाला जो स्ट्रैंड था वो यूज हो रहा था एमआरएनए के प्रोडक्शन के लिए। अब यहां पे अगर तुम देख सकते हो तो एमआरएनए हमारा बन रहा है, मतलब बन चुका है मान लो। अब ये जो है ए के अगेंस्ट यू होगा, जी के अगेंस्ट सी होगा, टी के अगेंस्ट ए होगा, सी के अगेंस्ट जी होगा, एक मतलब ये जो एमआरएनए बना है वो इस टेम्पलेट स्ट्रैंड्स के हिसाब से जो हमारे dna था उसके कॉम्प्लीमेंट्री बना है। The sequence of the nucleotides in mRNA, mRNA पे जो न्यूक्लियोटाइड्स बनेंगे वो हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री होंगे इस वाले स्ट्रैंड के। ये मैं बताने की कोशिश कर रहा था, बहुत सिंपल है। अब मान लो कुल मिला के एक एमआरएनए बन चुका है हमारे पास, वो बाहर निकल गया और अब ये जो एमआरएनए होगा वो हमारे न्यूक्लियस में बन चुका है dna से, और ये अब अगले प्रोसेस के लिए थोड़ा आगे जाएगा। तो मान लेते हैं ये एमआरएनए बन गया, हमें पता है न्यूक्लियस के बाद साइड में एक ऑर्गन होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, उसके ऊपर डॉट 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 दिख रहा है जो कि है राइबोसोम, जिसके अंदर आरआरएनए होता है। तो ये जो एमआरएनए बना है बच्चों, ये कहां तक जाएगा? इस राइबोसोम तक जाएगा आरआरएनए के लिए, ठीक है। हम कहते हैं the mRNA formed in the nucleus comes in cytoplasm, it brings the coded message from the DNA। अब इस चीज को आपको नोट्स में लिखना है, ठीक है। तो ये जो एमआरएनए बना ये यहां से यहां तक गया और इसने कोडेड मैसेज लेकर के आ गया ये, ठीक है, dna से कोडेड मैसेज लेकर आ गया। अब मान लो ये हमारा एमआरएनए है, इसके ये देखो एक दो तीन, इसको कोडॉन्स बोलते हैं, चार पांच छह सात आठ, इसको हम कोडॉन्स बोलेंगे। तो मान लो कि ये तीन कोडॉन्स का मैंने ग्रुप बनाया, फिर अगले तीन कोडॉन्स का मैंने ग्रुप बनाया, तो मैं कहूंगा ग्रुप ऑफ थ्री न्यूक्लियोटाइड्स। ये जो हमने तीन न्यूक्लियोटाइड का एक ग्रुप बनाया है, ठीक है, इसको न्यूक्लियोटाइड्स भी कहते हैं, हमने देखा था पीछे, ठीक है। तो उसको मैं कहूंगा ट्रिपलेट कोडॉन, एक कोडॉन, और क्योंकि ये तीन है तो मैं ट्रिपलेट कोडॉन कहूंगा ग्रुप ऑफ थ्री न्यूक्लियोटाइड्स को। तो ये डेफिनेशन याद रखना, group of three nucleotides is called as triplet codon. और ये मतलब मान लो ये वाला जो है, ये वाला पार्ट, ये एक अमीनो एसिड प्रोड्यूस करेगा, it produces one amino acids, और ये वाला एक अमाइनो एसिड प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। अब यहां पे आगे बढ़ते हैं, यहां तक का पार्ट हमारे पास सारा क्लियर है। तो हमारा एमआरएनए यहां पे आ गया, थोड़ा एमआरएनए का मैंने इमेज बदल दिया, समझने की कोशिश करना, ठीक है।
अब हमें पता है सेल के अंदर क्या होता है, अमीनो एसिड्स होते हैं। ये अमीनो एसिड को लेके जाने का काम किसका है, टीआरएनए का काम है। मगर हमारे मन में एक सवाल आना चाहिए कि इस टीआरएनए को समझ में कैसे आएगा कि यही वाला अमाइनो एसिड को वहां पे ले जाके छोड़ना है। इसका जवाब है कि as per the codons on mRNA, इसको तुम्हें नोट्स में लिखना है, amino acids are brought by tRNA. tRNA लेके आता है और इस प्रोसेस को हम ट्रांसलेशन कहते हैं। सबसे पहले ये समझ लो कि जहां पे ये मैसेज था, ठीक है, इसके हिसाब से जब उसको वहां पे लेके गया, इस प्रोसेस को ही हम ट्रांसलेशन कहते हैं। As per the codons on mRNA, mRNA पे ऐसे कुछ कोडॉन्स थे, उसके हिसाब से क्या हुआ, ये टीआरएनए एक अमीनो एसिड को लेकर के आया। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं बच्चों, ट्रांसलेशन कहते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट बात कि इस टीआरएनए को कैसे समझा कि भाई ये वाला ही अमीनो एसिड यहां पे आएगा, तो इसके पीछे का कारण क्या है कि हमारा जो टीआरएनए होता है उसके नीचे होता है एंटी कोडॉन्स। यहां पे हमारे कोडॉन्स है तो इसके नीचे होता है एंटी कोडॉन्स, तो इसको बराबर पता होता है कि कौन सा अमीनो एसिड को यहाँ पे ला करके मुझे रखना है। खैर, as per the codons और mRNA, amino acids are brought to brought by tRNA, this is called as translation. बहुत सिंपल है। अब अगला मान लेते हैं कि दूसरा भी एमआरएनए आया, वो एक और लेकर के आया, दूसरा टीआरएनए आया, एक और अमीनो एसिड्स को लेकर के आया, फिर एक और, ऐसे ये जो दो हमारे पास अमीनो एसिड्स हैं इनको हम ज्वाइन करेंगे, तो इनको हमने ज्वाइन कर दिया। The amino acid brought by tRNA is bounded together by rRNA। तो ये जो आरआरएनए था, यहाँ पे पीछे जो दिख रहा है ना तुम्हें, ये व्हाइट सा, ये राइबोसोम है तुम्हारा, और राइबोसोम के अंदर क्या था, आरआरएनए था। तो ये आरआरएनए का काम है कि ये जो भी अमीनो एसिड्स आ रहे हैं टीआरएनए के साथ, उसको बाउंड करके रखना, मतलब जोड़ के रखना। और जोड़ने के लिए जो एक बॉन्ड बनाता है वो पेप्टाइड बॉन्ड होता है, ये भी याद रखना, एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है, कि जो टीआरएनए जो अमीनो एसिड लाता है, आरआरएनए उसको जोड़ता है with the help of peptide bond. तो दो अमीनो एसिड के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होता है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि एक और टीआरएनए आया और एक और अमीनो एसिड को लाया और एक और पेप्टाइड बॉन्ड बन गया। अब एक और बात ध्यान से सुनना, अब क्या होगा, जो ये टीआरएनए है ना, इसका तो काम हो गया, तो ये अपना उड़ लेगा, और जब ये उड़ेगा तो ये जो हमारा राइबोसोम है वो एक ट्रिपलेट कोडॉन आगे आएगा। देखो राइबोसोम क्या हुआ, एक ट्रिपलेट कोडॉन आया, देख रहे हो तुम। तो हम कहेंगे the ribosome keeps on moving from one end of mRNA, mRNA के एक एंड से another end by distance of one triplet codon. ये एक ट्रिपलेट कोडॉन इतना आगे आता है और इसी प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसलोकेशन। अब मान लो इस तरीके से ये प्रोसेस होता जाएगा, ये आगे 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 बढ़ता जाएगा और एक लंबा चेन मिल जाएगा मुझे अमाइनो एसिड्स का। तो long chain of amino acid मुझे मिल गया है, जिसको मैं क्या कहता हूं, प्रोटीन कहता हूं, ठीक है। Long chain of amino acids को मैं क्या कहता हूं, प्रोटीन कहता हूं। और मेरा ये प्रोटीन बन गया। यही पूरे प्रोसेस को हम सेंट्रल डॉगमा कहते हैं। और अब मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ क्वेश्चंस है। Dash refers to the mRNA is produced Is produce दो बार आ गया as per the sequence of nucleotides on dna. तुम्हें इसका आंसर नीचे कमेंट्स में बताना है। आठवां question, group of 3 nucleotides are called as dash, तुम्हें इसका भी आंसर नीचे कमेंट में बताना है। और नौवां क्वेश्चन है mRNA has dash codons, anticodons, amino acid, fatty acid, तुम्हें इसका आंसर नीचे कमेंट में बताना है। और टेंथ क्वेश्चन है tRNA has dash codons, anticodons, amino acid, fatty acid, इसका भी आंसर तुम्हें नीचे कमेंट में बताना है। और ये टॉपिक तुम्हें समझ आया नहीं आया ये भी मुझे कमेंट में बता देना। एंड अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। आपको अनअकैडमी के लर्निंग फेस्टिवल के बारे में पता है? इफ नॉट तो मैं आपको सारी चीजें एक्सप्लेन करता हूं कि क्या है अनअकैडमी का लर्निंग फेस्टिवल। अगर बच्चों आप अभी अनअकैडमी पे 45 डेज का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको वो केवल 299 रुपीज में मिल रहा है। ये ऑफर अगले 7 दिनों तक ही चालू है and the day from which the offer is started is 23 today और ये चलेगा 30 तारीख तक। अगर इसके तहत अगर आप एक सब्सक्रिप्शन लेते हो तो अगले 45 दिन के लिए आपको बस 299 रुपीज पे करना। और एक गुड न्यूज है कि अगर आप मेरा कोड एस जे सुपर टेन इस्तेमाल कर लेते हो जो आपको इधर नीचे दिख रहा है, तो आपको इस पे भी 10% का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। अच्छा, साथ ही साथ क्या मिलेगा अगर आप ये एक सब्सक्रिप्शन लेते हो अगले 45 दिन के लिए तो, तो प्लस पे जितने भी बेनिफिट्स हैं, लाइक रेज अ हैंड, ठीक है, अलग से मॉक टेस्ट प्लस के बच्चों के लिए, और जो भी बेनिफिट्स है, पर्सनल गाइडेंस, लाइव क्लासेस, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। स्क्रीन पे कुछ चीजें लिखी हुई है, तीन चार चीजें आप देख सकते हो, जैसे कि live classes with top educator, जो प्लस के बच्चे एक्सपीरियंस करते हैं live classes with the top educator, आपको वो मिलेगा। 24/7 आपको डाउट सॉल्विंग मिलेगा। लाइक अगर आप कोई भी क्लास में आते हो और आप रेज हैंड करके आप अपने डाउट्स को क्लियर करा सकते हो। आपको पर्सनल गाइडेंस मिल जाएगा फॉर द एकेडमिक्स। अगर कोई बच्चा अभी 9th से 10th में आया तो उसको मिल जाएगा, कोई बच्चा अगर 10th से 11th में जाने वाला है तो उसको मिल जाएगा। और साथ ही साथ आपको गाइडेंस मिल जाएगा फॉर सीबीएसई बोर्ड प्रिपरेशन, आप अपने बोर्ड के प्रिपरेशन कैसे करनी है उसके लिए, मच मोर, बहुत सारी और भी चीजें, ठीक है। तो इन सभी के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स डाल दिया, उन लिंक पे आपको क्लिक करना है और आपको सिंपली यही कोड का इस्तेमाल करना है, एस जे सुपर टेन। जैसे आप ये कोड डालोगे आपको इंस्टेंटली 10% का डिस्काउंट देखने को मिलेगा और 299 का सब्सक्रिप्शन घट करके और भी कम हो जाएगा आपके लिए। चलिए एक काम करते हैं, मैं आपको स्क्रीन पे ले जाता हूं और लाइन बाय लाइन समझाता हूं कि किस तरीके से आपको करना है। तो हम हमारे स्क्रीन पे आ गए हैं, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए हुए हैं उनमें से जब आप किसी भी लिंक पे क्लिक करोगे तो मान लेते हैं मैंने जो लिंक पे क्लिक किया वो सीबीएसई Class 10 का लिंक है, और आपके पास ऐसा ऑप्शन आएगा कि क्या आपको एक प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है या फिर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना है। इसमें आपको एक प्लस पे क्लिक करना है। जैसे आप सिलेक्ट प्लस पे चले जाओगे तो आपको नीचे दिखेगा view all plans. Can you see here? यहाँ पे आपको एक व्यू ऑल प्लान्स दिखेगा। इस जगह पे आपको व्यू ऑल प्लान करना है, स्क्रॉल करना और आपको दिख रहा है एक मंथ का सब्सक्रिप्शन 299 रुपीज। तो ये नेक्स्ट 45 डेज के लिए यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा ऊपर, get 45 days subscription 1 month plus 15 days on plus subscription at the rate 299 rupees only. तो यहाँ पे क्या करोगे, आप एक कोड डालोगे, यहाँ पे है ना हैव अ रेफरल कोड। तो यहाँ पे मान लेते हैं कि S J S U P E R टेन आपने डाल दिया, कैपिटल स्मॉल का कोई पंगा नहीं है। आपने जैसे ही डालोगे यहाँ पे आपको दिखेगा कि भाई साहब आपको एक डिस्काउंट मिल गया है और ये जो सब्सक्रिप्शन है आपका वो अब 269 रुपीस पे हो चुका है। लेट्स से कि मान लेते हैं कि जब आपने क्लिक किया तो यहाँ पे ऑलरेडी कोई कोड था, तो आप ये क्रॉस करके वो हटा सकते हो और आप फिर से कोड डाल सकते हो। तो S J S U P E R super ten ये आपने कोड डाला, अप्लाई, और उसके बाद सिंपली डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। जैसा कि अभी आप देखोगे प्राइजेस अपने आप कम हो गए और आप एक मंथ का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो एट टू नाइनटी नाइन रुपीज और वो भी टेन परसेंट के डिस्काउंट के साथ टू सिक्सटी नाइन। आप चाहे तो इनमें से भी कोई भी प्लान परचेस कर सकते हो यूजिंग द सेम कोड। और यहाँ पे आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना होगा। तो आपके पास अगर अनअकैडमी लर्निंग ऐप है तो आप सिंपली उस पर ये सब कर सकते हो, और अगर नहीं है तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना। वहां पे भी अगर तुम्हें कहीं पे भी कोड पूछा जाए तो सेम कोड तुम यूज कर सकते हो एस जे सुपर टेन। तो आई रियली होप कि सभी लोगों को ये क्लियर हो गया है कि किस तरीके से इस ऑफर का फायदा उठाना और कैसे सब्सक्रिप्शन लेना है। तो इंतजार क्यों कर रहे हो? All the links are in the description, फटाक से जाइए और सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। Don't forget to use the code S J super ten. Happy learning. 3.5 billion years ago life had been non existent on the earth. अगर मैं लाइफ के बारे में बात करता हूं तो 3.5 बिलियन ईयर एगो वो बिल्कुल नहीं था, चारों तरफ पानी ही पानी था। पानी के अंदर कुछ सिंपल एलिमेंट्स प्रेजेंट थे, तो मान लेते हैं ये कुछ सिंपल एलिमेंट प्रेजेंट है, और ये सिंपल एलिमेंट्स ने क्या किया, एक दूसरे के पास आने लगे और इन्होंने कुछ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाया। तो इन सिंपल एलिमेंट से कुछ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बने हैं, एंड ये जो कंपाउंड्स थे वो भी एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते करते कुछ ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कंपाउंड बने होंगे। ठीक है, अब ये जो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स थे इन्होंने भी एक दूसरे के साथ रिएक्ट किया, organic and inorganic compound reacted together, और इससे थोड़े और कॉम्प्लेक्स चीजें बनी होंगी जैसे protein, nucleic acid from those compound. अब ये जो प्रोटीन एंड न्यूक्लिक एसिड है ये भी एक दूसरे के पास है और इन्होंने भी रिएक्ट किया और इससे बना होगा सबसे पहला एकदम simple primitive type of cell जिसको हम कहते हैं प्रोटोप्लाज्म। अब ये जो प्रोटोप्लाज्म थे इन्होंने क्या स्टार्ट किया, आसपास जो न्यूट्रिएंट्स है उस न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर दिया, और न्यूट्रिएंट स्टार्ट एब्जॉर्ब करने के बाद इनका नंबर बढ़ते चला गया, बढ़ते चला गया। ठीक है, अब ये नंबर्स तो बढ़ रहे हैं, लेकिन क्या होगा कि आसपास के माहौल के हिसाब से किसी एक सेल के अंदर एक नया कैरेक्टर डेवलप होगा, मतलब कुछ सेल्स के अंदर कुछ नए कैरेक्टर डेवलप होंगे आसपास के माहौल के हिसाब से, बट आसपास के माहौल के हिसाब से कुछ लोग एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। तो जो एडजस्ट कर पाए उन्होंने अच्छा ग्रोथ दिखाया, लेकिन जो एडजस्ट नहीं कर पाए वो खत्म हो गया। ठीक है, अब इस चीज को हम कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। ठीक है, अब इस तरीके से डेवलपमेंट होता चला गया होगा और प्रोकैरियोट्स बने होंगे, उनसे फिर यूकैरियोट्स बने होंगे, उससे थोड़े से और डेवलप्ड सेल्स बने होंगे, डेवलपमेंट हो रहा था और डेवलपमेंट के साथ जो सेल्स थे वो कॉम्प्लेक्स हो रहे थे और ऑर्गेनिजम्स भी कॉम्प्लेक्स होते जा रहे थे। Changes occurred in the unicellular organism from which larger and more complex organism were formed. कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में जो चेंजेस हुए उसके कारण थोड़े बड़े और थोड़े और कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म बने थे। और अगर आज मैं देखता हूं तो मेरे आसपास बहुत ही ज्यादा डाइवर्सिटी है, हर इंसान अलग है एक दूसरे से, ठीक है। ये सब होने के लिए अराउंड 300 करोड़ ईयर्स लग गए। अब कैसे मैं इवोल्यूशन को डिफाइन करूंगा ये समझना, हम थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन देख रहे हैं। Gradual change occurring in the living organism, जो ग्रेजुअल चेंज होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म में for a long duration it's called as evolution, उसको मैं इवोल्यूशन कहता हूं। क्वेश्चन है मेरे पास तुम्हारे लिए, eleventh question, dash billion years ago life had been non existent on the earth, comment में जवाब देना। Twelfth question, changes occurred in the organism from which larger and more dash organism were formed. Changes occurred in dash organism from which larger and more dash organism were formed. इसका जवाब भी तुम्हें नीचे कमेंट में देना है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, evidences of evolution. Evidences of evolution, इस चैप्टर में हम कुल मिला के छह एविडेंसेस के बारे में पढ़ते हैं। Morphological, anatomical, vestigial, palaeontological, connecting link, embryological evidences. इन सारे एविडेंसेस को डिटेल में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस के बारे में बात करते हैं। तो मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस हमें क्या बताता है, दो एग्जांपल लेते हैं जिससे हमें सारी चीजें क्लियरली समझ में आ जाएंगी। सबसे पहले बात करते हैं, देखो आपको यहाँ पे फिगर में एक डॉग दिख रहा है और एक कैट दिख रहा है। अगर इस डॉग और कैट के फिगर को तुम डिटेल में देखो तो तुम्हें दिखेगा कि जो नोस्ट्रिल है उसका जो पोजीशन है और जिस जगह पे नोस्ट्रिल है दोनों में कॉमन है, हालांकि एक कुत्ता है एक बिल्ली है। उसके बाद अगर तुम आईज के पोजीशन को देखोगे तो तुम्हें कुछ सिमिलैरिटी दिखेगा। साथ ही साथ तुम कान के पोजीशन को देखोगे, ईयर पे, और बॉडी के ऊपर थिकली हेयर डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये दोनों में ही कॉमन है। अब क्योंकि ये दोनों में कॉमन है तो हम क्या कह देते हैं कि भाई साहब ये जो जानवर है, ठीक है, इनके अंदर बहुत सारे सिमिलैरिटी दिख रहा है, जैसे structure of mouth, position of eye, structure of nostril, ear pinna and thickly distributed hair on their body are seen in animals. इन सब के अंदर ये कॉमन है। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं प्लांट से रिलेटेड। तो यहाँ पे एक मैंगो लिया, चीकू लिया मैंने और एक मैंगो लिया है। अगर तुम चीकू और मैंगो को कंपेयर करोगे तो तुम देखोगे कि लीफ का शेप, ठीक है, लीफ का वेनेशन, लीफ का वेनेशन मतलब होता है कि लीफ के ऊपर वेंस कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है। इसके बाद अगर तुम देखोगे लीफ के पेटियोल, मतलब ये किस जगह पर ऐसे कनेक्टेड है, वो वाले पार्ट को पेटियोल कहते हैं। और इन सारी चीजों में आपको एक सिमिलैरिटी दिखेगा। तो हम कह सकते हैं कि अभी जो हमने एनिमल्स में और यहाँ पे जो हमने सिमिलैरिटी देखा है, इससे हम क्या कहेंगे, from this we can say that their origin must be same. ये कॉमन से ओरिजिन से आए होंगे एंड एक कॉमन एंसेस्टर होगा इनका। तो ये जो भी एग्जांपल हमने देखा इन सब में हम कहते हैं कि ये एक कॉमन ओरिजिन से आए होंगे, इनके एंसेस्टर सेम होंगे, और यही है हमारा मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस कि जो एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स है वो सेम है, that means कि एक कॉमन ओरिजिन से ये सभी के सभी आए होंगे।
मेरा क्वेश्चन है तुम लोगों से, which of the following similarities are seen in the animals, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। अगला देखो, which of the following similarities are seen in the plants, तुम्हें इसका भी आंसर नीचे कमेंट में बताना है। एंड अब हम जाते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। तो हमने देखा कि मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस का मतलब होता है स्टडी ऑफ एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स। अब हम बात करेंगे एनाटॉमिकल एविडेंसेस के बारे में, जिसमें हम करते हैं स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर। मैं कुछ एग्जांपल्स लेता हूं। जैसे अभी आपको यहां पे दिख रहा होगा एक आदमी का हाथ और यहां पे मैंने उसका एक्सरे रखा है। तो अगर एक आदमी के हाथ की बात करें तो एक आदमी अपने हाथ किस किस चीज के लिए इस्तेमाल कर सकता है? लाइक मुझे ये माउस का यूज करना है तो मैं यूज कर सकता हूँ, मुझे ये कोई सामान उठाना है तो मैं इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ, खाने के लिए, धोने के लिए, एक्स वाई जेड के लिए मैं अपने हाथ का इस्तेमाल कर सकता हूँ। अब यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है एक जानवर का पैर, ठीक है, तो ये उस चीज अपने इस हाथ पैर जो भी है इसका किस चीज के लिए इस्तेमाल करेगा, ये लिम्स का किस लिए इस्तेमाल करेगा? तुम बोलोगे दौड़ने के लिए, किसी चीज को चीड़ फाड़ के खाने के लिए, या फिर किसी चीज को हटाने के लिए, और भी बहुत सारी चीजों के लिए अपना हाथ का इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अगर मैं इंसान के हाथ की बात करूं और इसके हाथ की बात करूं तो कुछ ऐसी चीजें हैं जो दोनों में कॉमन नहीं दिख रहा है हमें, ठीक है। लाइक ये हाथ को ऊपर से अगर मैं देखता हूं, इसको मैं ऊपर से देखता हूं, बहुत ही अलग सा है, राइट। फिर अगर मैं बात करता हूं एक मछली के इस चीज के बारे में, ठीक है, फ्लिपर्स के बारे में अगर मैं बात करता हूं तो ये वेल का जो फ्लिपर है, ये फ्लिपर ये किस लिए इस्तेमाल करता है? ये टर्न लेने के लिए इस्तेमाल करता है। एंड अगर मैं बात करता हूं एक बैट के पैटेजियम के बारे में, तो ये एक बैट है और इसका ये पैटेजियम है, इसका इस्तेमाल करता है टर्न लेने के लिए। तो अब तक मैंने तुम्हें जो भी चीजें दिखाई, अगर मैं उसको एक्सटर्नली देखता हूं तो मुझे कोई भी सिमिलैरिटी नजर नहीं आता। लेकिन अगर मैं इन सबका बोन का स्ट्रक्चर देखता हूं, लाइक ये ह्यूमन हैंड है, ये कैट का है और ये वेल का है और ये बैट का है, तो तुम अगर ध्यान से देखोगे इन डायग्राम्स को तो तुम्हें पता चलेगा कि भाई there is a similarity in the structure of bones. Internally bone के स्ट्रक्चर में एक सिमिलैरिटी है and joints in the organ of each of this animals. और हम कह सकते हैं, इससे हम ये कह सकते हैं कि इनका जो ओरिजिन होगा वो एक कॉमन एंसेस्टर से आया है। बहुत ही सिंपल था ये। चलो कुछ क्वेश्चंस है इससे रिलेटेड। एनाटॉमिकल एविडेंसेस रेफर्स टू, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। Anatomical evidence states that there are, uh, there is similarity in dash, तुम्हें इसका नीचे कमेंट में आंसर बताना है। एंड आई होप कि यहां तक क्लियर है। अब अगला वाला जो है मॉर्फोलॉजिकल कर लिया हमने, एनाटॉमिकल कर लिया, वेस्टिजियल कर लिया। अब अगला जो है हमारा वो है वेस्टिजियल, अभी तक किया नहीं है। वेस्टिजियल मतलब समझो, वेस्टिजियल मतलब होता है स्टडी ऑफ डीजनरेटेड और अंडर डेवलप्ड ऑर्गन्स। कुछ ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जो अंडर डेवलप रह जाते हैं, डीजनरेट हो जाते हैं समय के साथ, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। अभी यहाँ पे तुम्हें डायग्राम में कुछ बंदर दिख रहे होंगे, ठीक है। अब ये बंदर क्या कर रहा है, अपने पूंछ का इस्तेमाल कर रहा है। ये मंकी जो है अपने पूंछ का इस्तेमाल करते हैं खुद को बैलेंस करने के लिए, लेकिन जैसे जैसे इवोल्यूशन होता गया इंसान सीधा खड़ा होने लगा और ये जो पूंछ था ये गायब हो गया, ठीक है। तो वेस्टिजियल ऑर्गन को मैं डिफाइन कैसे करूंगा, ध्यान से देखना। सम स्ट्रक्चर और organs under different situation becomes useless and the existing organ undergo gradual changes. तो जो एग्जिस्टिंग ऑर्गन होता है वो क्या होता है, यूजलेस हो जाता है और उसके अंदर बहुत सारे बदलाव आते हैं धीरे धीरे, और इसी चीज को हम कहते हैं Vestigial organ. तो ये जो ऑर्गन्स होते हैं ये क्या होता है, they begin to degenerate under such situation and it takes thousands of year for a structure to disappear. ये जो डिसअपियरेंस होता है किसी भी ऑर्गन का जो डीजनरेट होने लगता है धीरे धीरे, वो एक दिन में नहीं होता, उसको थाउजेंड्स ऑफ ईयर लग जाता है डीजनरेट होने के लिए। तो हमारे पास कौन से कौन से एग्जाम्पल है अभी के लिए वेस्टिजियल ऑर्गन का? तो जैसे देखो यहाँ पे अपेंडिक्स है, ये अपेंडिक्स ह्यूमंस के अंदर होता है और ये यूजलेस होता है, मगर जो रुमिनेंट्स होता है उनके अंदर ये यूजफुल होता है क्योंकि ये कच्चा खाना खाते हैं, उसको डाइजेस्ट करने के लिए इनके अंदर अपेंडिक्स का यूज होता है। तो एक ऑर्गन जो हमारे लिए यूजफुल नहीं है वो किसी और के लिए यूजफुल हो सकता है। फिर देखो ईयर पीना हमारे लिए कोई यूजफुल नहीं है, लेकिन एक डॉग होता है, ठीक है, तो एक डॉग क्या करता है, अपने ईयर पीना का इस्तेमाल करता है, अगर कोई भी चीज हुआ तो फट से उसको खड़ा कर लेगा, राइट, अपने कान को ऐसे खड़ा कर लेगा। तो जो ईयर पीना वो ह्यूमंस के लिए यूजलेस हो सकता है, मगर एक डॉग एक कैट के लिए ये बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। फिर हम बात कर सकते हैं टेल बोन, जिसको कॉकिक्स कहा जाता है। तो ये कॉकिक्स हमारे लिए यूजलेस होता है, ठीक है, लेकिन ये जब हम बंदर थे, जब इवोल्यूशन से पहले, तो ये हमारा टेल इसी से अटैच था। फिर बॉडी हेयर की बात करें, विजडम टीथ की बात करें, ऐसा बहुत सारी चीजें हैं जो हमारे लिए वेस्टिजियल है। अच्छा बच्चों, अब कुछ क्वेश्चंस है, लेकिन उससे पहले ये सारे ऑर्गन्स हैं और इसको हम डिफाइन कर लेते हैं कि कैसे डिफाइन करेंगे। तो डीजनरेटर और under developed useless organs of organism are called as vestigial organs. अब कुछ क्वेश्चंस है, which of the following is not an vestigial organ, तुम्हें नीचे इसका कमेंट में आंसर बताना। Tail bone, wisdom teeth, body hair, duodenum, इसमें से क्या आंसर है तुम्हें नीचे कमेंट में बताना है। एंड अगला क्वेश्चन है, appendix is useful, useful in, किन में अपेंडिक्स यूजफुल होता है, इसका नीचे कमेंट्स में आंसर बता देना। और अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। Large number of organisms get buried inside the earth due to disasters like flood या फिर अर्थक्वेक एक्सेट्रा। मतलब तुम इसको ऐसे समझो कि कुछ कोई एक ऑर्गेनिज्म था और अचानक से वहां पे बाढ़ आ गया, पानी आ गया, जिसके कारण वो बह करके कहीं पे दब के रह गया, या फिर अर्थक्वेक आ गया तो कोई एक ऑर्गेनिज्म नीचे रह गया, या फिर वॉल्केनिक इरप्शन के कारण, ऐसे बहुत सारी चीजें हो सकती है। तो लेट सपोज कि ये एक डायनासोर था जो जमीन के अंदर दब चुका था, और अब ये डायनासोर जब मर गया है, या फिर कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म जो मर चुका है, उसका क्या होता है ना, इस तरीके का इंप्रेशन रह जाता है। तो remnants and impression of such organism remains preserved underground, and इसी को हम लोग फोसिल्स कहते हैं। अब मान लेते हैं कि ये एक डायनासोर था जो मर गया है, ये मुझसे पूछ रहा है कि भैया मेरी एज कितनी है मुझे बताओ। तो क्या हमारे पास कोई ऐसा मेथड है जिससे हम इसका एज कैलकुलेट कर सकते हैं? और इसका जवाब है हाँ, कार्बन डेटिंग। कार्बन के साथ डेट पे जाना, <laughs> carbon dating is the method जिससे हम किसी भी चीज का एज पता कर सकते हैं कि वो कितना पुराना है। अब ध्यान से समझना है इस मेथड को। हमारा जो एटमॉस्फेयर है, हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन 12 है, और ड्यू टू रेडिएशंस एक और कार्बन होता है जिसका नाम है कार्बन 14, ये रेडियो एक्टिव होता है नेचर में।
अब ये कार्बन 12 और कार्बन 14 ये आसपास के ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और ये बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड। अब ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये क्या होगा, एक प्लांट ऑब्जॉर्ब कर लेगा, आसपास के जो भी चीजें वो एब्जॉर्ब कर लेगी फोटोसिंथेसिस के लिए और अपना फूड प्रिपेयर करेगी। मान लेते हैं कि एक जानवर है जिसका नाम है गाय, और ये गाय आती है और ये गाय अब क्या करेगी, ये घास को खाएगी। जब ये गाय घास को खाएगी, और यहाँ पे एक बदलाव हुआ है तो नीचे कमेंट में बताना मुझे कि क्या बदलाव हुआ है अचानक से, ठीक है। ये गाय जब घास को खाएगी तो इसके अंदर कार्बन 12 जाएगा और साथ ही साथ इस गाय के अंदर कार्बन 14 भी जाएगा। अब जब तक ये गाय घास खाते रहेगी तब तक इसके अंदर कार्बन 12 और कार्बन 14 का जो रेशियो है वो सेम रहेगा। The ratio remain constant while the animal is alive. लेकिन ऐसा भी होगा कि एक टाइम आएगा जब ये गाय मर जाएगी, और जैसे ही गाय मर जाएगी तो अब जरा बात को समझना, कार्बन 12 जो था वो नॉर्मल था, बट कार्बन 14 रेडियो एक्टिव था। तो कार्बन 14 जो है रेडियो एक्टिव होने के कारण वो धीरे धीरे डिके होने लगेगा, खत्म होने लगेगा। तो ये जो रेशियो है वो चेंज होगा। In dead animals ratio between carbon 12 and carbon 14 changes continuously, और इसी के कारण जैसे जैसे टाइम पास होगा, since the death of the plants और animals can be calculated by measuring the radioactivity of carbon 14 and the ratio of carbon 14 to 12 present in the body. मतलब इस कार्बन 12 और 14 के रेशियो के हिसाब से हम पता कर सकते हैं कि ऑर्गेनिज्म कितना पहले मरा था, और इसी मेथड को हम कार्बन डेटिंग मेथड कहते हैं। Now here is a thing जो आपको समझना पड़ेगा। मान लेते हैं कि कुछ ऑर्गेनिजम्स थे जो बहुत पहले मरे, बाद में कुछ और ऑर्गेनिज्म मरे, फिर कुछ और मरे, फिर कुछ और मरे। तो जो सबसे पहले मरेगा वो नीचे जाएगा, उसके बाद जो मरेगा वो उसके ऊपर आएगा, उसके बाद जो मरेगा वो उसके ऊपर आएगा। तो हम क्या कह सकते हैं कि it seems, अगर हम इन चीजों को देखते हैं, अगर फोसिल्स को हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि वर्टिब्रेट जो है वो ओरिजिनेट हुए थे इनवर्टिब्रेट से। इनवर्टिब्रेट मतलब जिनका वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता, वर्टिब्रेट्स मतलब जिनका वर्टिब्रल कॉलम होता है। तो जो हमारे वर्टिब्रेट्स है वो शायद इनवर्टिब्रेट से आए होंगे, ऐसा हमें लगता है जब हम इन एविडेंसेस को पढ़ते हैं। And that's all about palaeontological evidence. Question है, it seems that the vertebrates have been originated from, आप ओरिजिनेटेड फ्रॉम, तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है। एंड अब हम चलते हैं हमारे अगले टॉपिक के ऊपर, कनेक्टिंग लिंक्स। कनेक्टिंग लिंक को थोड़ा अच्छे से समझते हैं। Some plants and animals show some morphological character. अब मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस हमने पढ़ा है तो हमें पता है मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर मतलब क्या होगा, जो हमें एक्सटर्नली दिखता है, by which they can be related to two different groups, hence they are called as connecting link. मतलब कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो आपको ऐसे कैरेक्टरिस्टिक दिखाएंगे जिसके कारण तुम उनको दो ग्रुप्स में प्लेस कर सकते हो, कॉमन कैरेक्टरिस्टिक दिखाएंगे, तो उसी को हम लोग कहते हैं कनेक्टिंग लिंक। अच्छे से समझाऊंगा, कुछ एग्जांपल आपके बुक में, पेरीपैटस, प्लेटिपस, देखो ये है पेरीपैटस, ये है प्लेटिपस और लंग फिश, अलग अलग एग्जांपल है, ध्यान से याद रखना, ठीक है। सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं। ये हमारे पास एक अर्थवर्म है। अर्थवर्म बिलोंग करता है एनिलिडा से। एनिमल क्लासिफिकेशन वाले चैप्टर में इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। फिर देखो ये मेरे पास एक कॉकरोच है, कॉकरोच बिलोंग करता है आर्थ्रोपोडा से।
अब ऐसा माना जाता है कि अर्थवर्म से कॉकरोच बना होगा तो कोई ना कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म होगा जो इनके बीच में कॉमन होगा, एंड दैट इज पेरीपैटस। तो ये कनेक्टिंग लिंक है, समझाता हूं कैसे। तो देखो यहाँ पे मेरे पास ये है अर्थवर्म और ये है मेरे पास पेरीपैटस। इन दोनों के बीच में एक कॉमन चीज होता है, दैट इज सेगमेंटेड बॉडी। क्या तुम देख सकते हो इनके बॉडी में सेगमेंट्स है छोटे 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 से। फिर अगर मैं बात करूं तो इनके थीन क्यूटिकल, मतलब ये जो स्किन होती है बहुत ही पतली होती है, इसकी भी और इसकी भी। फिर पैरापोडिया लाइक ऑर्गन, मतलब छोटे छोटे से नीचे पैर होते हैं जिससे ये मूवमेंट करता है। तो ये कुछ कॉमन चीज है। तो इससे मैं क्या कह सकता हूं कि भाई साहब हो सकता है कि एनिलिडा से पेरीपैटस बना होगा। आगे सुनना, अब मैं ले लेता हूं एक कॉकरोच जो कि अर्थ्रोपोडा था और ये पेरीपैटस है। इन दोनों के बीच में क्या कॉमन है? ट्रैकियल रेस्पिरेशन। समझो ट्रैकियल रेस्पिरेशन मतलब क्या होता है। ये जो कॉकरोच है इसके पास नाक, लंग्स ऐसा सब कुछ नहीं होता। इसके अंदर ऐसे बलून ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिससे वो सांस लेता है, हवा अंदर जाता है और बाहर आता है। सेम इसके अंदर भी ऐसा ही होता है, tracheal respiration. Open circulatory system, ना कॉकरोच के अंदर ना ही पेरीपैटस के अंदर हार्ट और मतलब जो भी हमारा जो मतलब क्या बोलते हैं वेन्स, कैपिलरीज, आर्टरीज, ये सब नहीं होता है। तो इनका जो सिस्टम होता है वो ओपन होता है, circulatory system, same for both. तो इससे हम एक चीज कह सकते हैं कि भाई साहब एनिलिडा से बना होगा हमारा पेरीपैटस और उससे फिर अर्थोपोडा हुआ होगा, और दैट इज कॉल्ड एज कि Peripatus is the connecting link between Annelida and Arthropoda. Peripatus जो है वो एक कनेक्टिंग लिंक है एनिलिडा और अर्थ्रोपोडा के बीच। एक और एग्जांपल लेते हैं। अभी तुम्हें यहाँ पे जो दिख रहा है वो क्या है, एक रेप्टाइल है जो कि अंडे देती है, सांप, और यहाँ पे गाय है जो अपने बछड़े को दूध पिला रही है, मैमल। अब ऐसा माना जाता है कि रेप्टाइल से मैमल बने होंगे तो इनके बीच में कनेक्टिंग लिंक होगा, एंड दैट इज कौन सा होगा वो, ये प्लेटिपस, डक बिल्ड प्लेटिपस। क्योंकि ये जो डक बिल्ड प्लेटिपस है ये रेप्टाइल्स की तरह अंडे देता है और मैमल्स की तरह इसके पास मेमोरी ग्लैंड है कि अपने बच्चे को ये दूध पिला सके। तो हम कहते हैं कि भाई ये क्या होगा, एक कनेक्टिंग लिंक होगा बिटवीन रेप्टाइल्स एंड मैमल्स। अब अगला सुनो, लंग फिश। लंग फिश जो होता है ना वो irrespective of being the fish, एक फिश होने के बावजूद भी ये क्या करती है कि लंग्स से सांस लेती है, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं कि लंग फिश जो होगा वो एक कनेक्टिंग लिंक होगा बिटवीन फिश एंड एम्फीबियन, जो पानी में भी रह सकता है और जमीन पे भी रह सकता है, इनके बीच का ये क्या है, कनेक्टिंग लिंक है। तो यहां तक था कनेक्टिंग लिंक के बारे में। कुछ क्वेश्चंस है, dash is connecting link between Annelida and Arthropoda, तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। अगला सुनो, हमारा अगला जो एविडेंस है और लास्ट एविडेंस है वो है एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। बहुत आराम से समझ लेना इसको। अब मैं तुम्हें कोई फोटो दिखा रहा हूं, इस फोटो को ध्यान से देखना। यहाँ पे फिश है, फिर स्लैमेंडर है, फिर टर्टाइज है, फिर आपको चिक दिखेगा, फिर रैबिट है और फिर मैन है। अगर तुम इन सबको ध्यान से देखोगे तो अर्ली स्टेज में, ठीक है, इधर देखो, यहाँ पे इधर वाला देखो और फिर ये वाला देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये सब एक दूसरे से अलग है फाइनली, लेकिन अर्ली स्टेजेस में देखोगे तो सब लगभग एक जैसा दिखता है। यहाँ पे जहाँ पे मैं पॉइंटर घुमा रहा हूँ, यहाँ पे सब लगभग एक जैसा दिखता है, हालाँकि यहाँ पे अलग है। मतलब ये इस तरीके से देखना है, ऐसे नहीं किया, ऐसे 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 ऐसे, फाइनली ऐसे नहीं पहुँचना है, हमें ऐसे देखना है, ठीक है। तो अर्ली स्टेजेस में सबके एम्ब्रियो सेम थे, मगर बाद में सारे ही अलग हो गए। तो हम क्या कह सकते हैं इससे कि भाई साहब similarities in the initial stages, early stages में of development of the embryo, embryo का जो डेवलपमेंट हो रहा था, इंडिकेट करता है कि कॉमन ओरिजिन होगा इन एनिमल्स का, एनिमल्स एक कॉमन ओरिजिन से आए होंगे। लास्ट क्वेश्चन है इस वाले टॉपिक से, फिर हम हमारे अगले टॉपिक की तरफ चलेंगे। Similarities in the initial stage of development of embryo refers to dash evidence. तुम्हें नीचे कमेंट में इसका आंसर बताना है। एंड अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, डार्विन्स थ्योरी। डार्विन एक साइंटिस्ट का नाम है जिनका फोटो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। In year 1831, 22 year old Darwin एक यात्रा पे जाते हैं। इस यात्रा पे जाते हुए ये एक आइलैंड पे रुकते हैं एंड इस आइलैंड पे जाकर के ये अलग-अलग प्रकार के प्लांट्स एंड एनिमल्स को स्टडी करते हैं। जो भी इन्होंने स्टडी किया था उनको एक बुक में आ, लिख देते हैं, जिस बुक का नाम है the theory of natural selection. ये आपको बुक दिख रहा होगा। यहां से हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में पढ़ना है। डार्विन ने कहा कि कि all the organisms reproduce prolifically, इसका मतलब कि हर ऑर्गेनिज्म बहुत सारे बच्चा पैदा करता है and all the organism compete with each other in life threatening manner. Her organism एक दूसरे से लाइफ थ्रेटनिंग मतलब जिंदगी और मौत का सवाल है, इस तरीके से लड़ता है। क्यों लड़ता है भाई? फूड, शेल्टर, मेटिंग और सर्वाइव। यहाँ पे होता क्या है, जब इन चीजों के लिए लड़ाई हो रही होती है तो जो फिट होता है वो सर्वाइव कर जाता है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। ध्यान से समझना, इसको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लो कि एक रेगिस्तान है जहाँ पे कुछ रेगिस्तान से कलर के मैच करते हुए चूहे थे और यहाँ पे कुछ व्हाइट कलर के चूहे थे। अब एक ईगल आती है और ये ईगल आकर के यहाँ पे देख रही है कि मुझे खाना चाहिए, खाना चाहिए, खाना चाहिए, और ये फाइनली व्हाइट चूहों को बहुत आसानी से देख लेती है। अब ये ईगल आई, एक व्हाइट चूहे को लिया और उड़ गई, एक व्हाइट चूहा कम। ऐसे धीरे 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 ईगल्स आएँगे और व्हाइट चूहे को खाते जाएँगे और धीरे धीरे सारे व्हाइट चूहे खत्म हो जाएँगे। अब यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो जिस चूहे का कलर मैच कर रहा था रेत से, वो बच गए। ऐसा क्यों हुआ? Only those organism sustain which show modification essential for winning the competition. यहां पे कंपटीशन चालू है, इसमें वही ऑर्गेनिज्म जीतेगा जिसके पास ऐसा कुछ खास चीज है जो इस कंपटीशन में उसको जिता सकता है। अब यहां पे देखो, सस्टेनिंग एंड सिलेक्टेड ऑर्गेनिज्म, जो ऑर्गेनिज्म सस्टेन कर गए और जो सिलेक्टेड है यहाँ पे, they can perform reproduction. अब ये रिप्रोडक्शन करेंगे and thereby give rise to new species, ये नए स्पीसीज को जन्म देंगे and their own specific character, with their own specific character. तो अब मान लो कि अगर ये चूहे अपने बच्चे को जन्म देते हैं तो उनके बच्चे भी इस कैरेक्टर के साथ जन्म लेंगे और ये भी अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएँगे। ये था डार्विन का थ्योरी। अब देखो ये जो थ्योरी है इसको वाइडली एक्सेप्ट किया गया उस ड्यूरेशन पे, लेकिन इसके अगेंस्ट कुछ ऑब्जेक्शंस भी थे।
उसके बारे में पढ़ते हैं। ऑब्जेक्शन कुल मिला के तीन ऑब्जेक्शन थे और उनमें से पहला ऑब्जेक्शन है natural selection is not the only factor responsible for evolution. Natural selection यही अकेला फैक्टर नहीं है जो Evolution के लिए रिस्पॉन्सिबल है। डार्विन ने मेंशन बिल्कुल नहीं किया यूजफुल और यूजलेस मॉडिफिकेशंस के बारे में, और कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं दिया था डार्विन ने एब्रप्ट चेंजेस के बारे में जो स्लोली होता है या फिर जो अचानक से होता है। एब्रप्ट का मीनिंग आपको सर्च करना है और नीचे कमेंट में मुझे आंसर बताना। एक छोटा सा होमवर्क दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है लमार्किज्म। लमार्क नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने कुछ चीजें कही थी, ध्यान से समझना। इन्होंने कहा कि एक्टिविटीज और लेजीनेस ऑफ दैट ऑर्गेनिज्म, मतलब किसी भी ऑर्गेनिज्म के एक्टिविटीज मतलब एक्टिवेट्स, मैंने यहां पर थोड़ा सा गड़बड़ किया, मैं इसको क्लियर कर देता हूं, ठीक है। ये एक्टिवेट्स नहीं होना चाहिए, एक्टिविटीज होना चाहिए, ठीक है, एक्टिविटीज होना चाहिए, ठीक है। तो एक्टिविटीज और laziness of that organism depend, uh, से उसके मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, ठीक है। मॉर्फोलॉजिकल मतलब एक्सटर्नल चेंजेस आते हैं जो उसको Evolution में हेल्प करते हैं, और इस कॉन्सेप्ट को उन्होंने यूज और डिसयूज ऑफ ऑर्गन कहा था। मैं तुम्हें समझाता हूं कि क्या है कुल मिला के। मान लो कि एक जिराफ है जो घास खा रहा था और थोड़े थोड़े घास नीचे जमीन पे से कम हो गए। अब ये जिराफ क्या करेगा, ऐसे गर्दन उठा करके ऊपर का पत्ता खाने की कोशिश करेगा। इस कोशिश में इसकी गर्दन लंबी होगी धीरे धीरे, विथ टाइम इसकी गर्दन क्या होते जाएगी, लंबी होती चली जाएगी। तो लमार्क कहते हैं कि neck of the giraffe has become too long. Giraffe का नेक बहुत लंबा इसलिए हो गया क्योंकि उसको टॉल प्लांट पे से घा मतलब पत्ते खाने थे, और ये सेवरल जनरेशन में हुआ होगा वैसे। फिर मान लेते हैं कि एक आयरन स्मिथ है, ये आयरन स्मिथ मेरा और आपका फेवरेट आयरन मैन, ये लोहार जो है ये लोहे को मारता है बार बार, तो इसके जो शोल्डर्स होंगे वो स्ट्रांग हो गए होंगे फ्रिक्वेंट मूवमेंट के कारण, हैमरिंग के। अच्छा, कहता है कि जो बर्ड्स होते हैं ईमू और ऑस्ट्रिच, उनके जो पैर है वो इसलिए इतने मजबूत है क्योंकि उन्होंने उसका यूज किया, और साथ ही साथ इन्होंने उड़ने की एबिलिटी इसलिए खो दी क्योंकि इन्होंने इसका कोई इस्तेमाल नहीं किया, ठीक है, इनके विंग्स इसलिए कमजोर हो गए होंगे। फिर कहते हैं कि ये जो बर्ड है इसके जो पैर है इस तरीके से इसलिए हो गए, जो आपको दिख रहा है डिजिटेड, ये इसलिए हो गए क्योंकि ये इसका पानी में तैरने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो legs of birds like swan and duck has become useful for swimming due to living in water. अब ये सब बातें तो ठीक है, ठीक है, ये सारी बातें ठीक है। The character will transfer from one generation to another generation, ये जो कैरेक्टर्स है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाएगा, और इसी को कहा जाता है theory of inheritance of acquired characters और लमार्किज्म।
इसी चीज को क्या कहा जाता है? Theory of inheritance of acquired characters और लमार्किज्म। एक्वायर्ड कैरेक्टर समझाता हूं मैं तुम्हें, जो अपने जीवन काल में एक ऑर्गेनिज्म एक्वायर करता है। जैसे मैं जिम जाऊं और मैंने अपनी बॉडी बना ली तो ये मेरे लिए एक्वायर्ड कैरेक्टर हो जाए। तो लमार्क कहते थे कि ये जो भी चेंजेस आता है एक ऑर्गेनिज्म क्या करता है, अपने आने वाले जनरेशन को ट्रांसफर करता है। मगर मगर दिक्कत है यहां पर, सुनो, development of organs due to specific activities और degeneration due to no use was widely accepted. अगर किसी भी चीज का मैं बहुत यूज करता हूं तो वो मेरे लिए डेवलप हो जाएगा और ये डीजनरेट हो जाएगा अगर मैं यूज नहीं करूंगा, ये एक्सेप्ट किया गया। But transfer of those character from generation to generation was rejected. मगर एक कैरेक्टर ट्रांसफर होगा एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में, इसको रिजेक्ट कर दिया गया था। Because it has been verified many times that the modification brought in, uh, was not transferred to next generation. तुम इमेजिन करो इस तरीके से, ठीक है, कि uh, मैं बहुत सारी बॉडी बनाता हूं तो जो मेरा बच्चा पैदा होगा क्या उसकी नेचुरली बॉडी बनी होगी? नहीं ना। तो इसलिए इस चीज को रिजेक्ट कर दिया गया था और लमार्क्स की जो थ्योरी थी उसको डिसअप्रूव कर दिया गया था। अब एक बात याद रखना, एग्जाम में तुमसे ऐसे पूछ सकते हैं कि theory of inheritance of acquired character बताओ, जिसका मतलब लमार्किज्म ही है। जो जो चीजें मैंने तुम्हें बताई है उसका तुम नोट्स बना लेना। चलो अब आगे बढ़ते हैं और अगला जो टॉपिक है हमारा वो है म्यूटेशन। बहुत सिंपल सा तुम्हें समझ में आ जाएगा। हमें पता है कि dna का एक छोटे सा सेगमेंट को हम gene कहते हैं। gene क्या करता है? प्रोड्यूस करता है प्रोटीन, जिससे हमारे कैरेक्टर्स को हम डिफाइन करते हैं। तो ये हमारे पास एक बड़ा सा gene है और हमें पता है कि gene के ऊपर क्या होता है भाई, इस तरीके से कुछ कोडिंग होता है, राइट, ए जी यू सी, ऐसे कुछ कोडिंग होता है। मतलब एग्जैक्टली मैं कोडिंग नहीं ली, A will always pair with T, मुझे पता है, ठीक है, ए हमेशा टी के साथ पेयर करेगा, जी हमेशा सी के साथ पेयर करेगा, एंड सो ऑन, जो भी है, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं समटाइम एक nucleotide, any nucleotide of the gene changes its position, मतलब मान लो ये वाला जो यहां पे है वो यहां चला गया, अपने पोजीशन को चेंज कर लिया, या फिर मान लो कि ये वाला न्यूक्लियोटाइड डिलीट हो गया, ठीक है, दैट कॉजेस माइनर चेंजेस। इसके कारण एक माइनर चेंज हो सकता है, कई बार मेजर चेंजेस भी हो सकता है, और उसी को हम म्यूटेशन बोलते हैं। नाइन्थ स्टैंडर्ड में तुमने कुछ चीजें पढ़ी थी, सिकल सेल एनीमिया, एल्बिनिज्म, ये सब क्यों होता है? म्यूटेशन के कारण होता है, ठीक है। एक सेल में म्यूटेशन, पूरे gene में म्यूटेशन, हमने सब नाइन्थ में पढ़ा है। तो ये है म्यूटेशन के बारे में डेफिनेशन, इसको आप लिख लेना। अब हम चलते हैं हमारे अगले टॉपिक पे, जिसका नाम है स्पेसिएशन। ध्यान से समझना, स्पेसिएशन मतलब होता है formation of new species of plants and animals. अब ये जो फॉर्मेशन होगा ये फर्टाइल होना चाहिए, ठीक है। किसी भी चीज को हम स्पीसीज कब कहते हैं अभी तुम्हें समझ में आएगा। Formation of new species of plants and animals is called speciation. अब हमारे आसपास बहुत सारे स्पीसीज हैं, छोटे बड़े, बहुत बड़े, बहुत छोटे, ठीक है, बहुत सारे स्पीसीज हैं हमारे पास ऑलरेडी।
Is the group of, अब स्पीसीज किसको कहते हैं वो ध्यान से समझना। Species is the group of organism that can produce fertile individual through natural reproduction. इस लाइन को अभी तुम समझोगे। मान लो ये एक डॉगी है और ये उसकी गर्लफ्रेंड बीबी, ठीक है, ये उसकी गर्लफ्रेंड बीबी, ठीक है, ओके, एंड ये एक आदमी है और ये उसकी वाइफ। अब ये डॉगी और ये उसकी वाइफ मिलकर के एक पप्पी प्रोड्यूस कर सकती है प्यारा सा, ठीक है, और ये आदमी और ये औरत मिलकर के एक बेबी प्रोड्यूस कर सकता है। तो इन दोनों को हम स्पीसीज बोल सकते हैं। अब डेफिनेशन एक बार पढ़ना क्या था, is the group of organism that can produce fertile individual through a natural selection. अब ये भी आगे उस प्रोसेस को कंटिन्यू कर सकता है और ये भी कर सकता है, तो हम इसको स्पीसीज कहेंगे। अब देखो अलग अलग जो स्पीसीज होते हैं, कुछ स्पीसीज एक्वेटिक होता है, पानी वगैरह में रहता है, कुछ डेजर्ट में रहता है, कुछ स्नोई रीजन में रहता है। तो हम ये कहेंगे कि each species grows in specific geographical condition. फिर अलग अलग स्पीसीज का अलग अलग फूड हैबिटेट और रिप्रोडक्टिव एबिलिटी होता है। मतलब फूड वो अलग खाते हैं, हैबिटेट अलग जगह पे रहते हैं और रिप्रोडक्टिव एबिलिटी भी डिफरेंट होता है। रिप्रोडक्टिव एबिलिटी मतलब तुमने देखा होगा कि जैसे डॉग्स एक साथ तीन चार पांच छह बच्चे पैदा कर सकते हैं, ह्यूमंस एक या दो बच्चे पैदा कर सकते हैं, मतलब वो भी ट्विन हो गया तो एक कैमल शायद एक ही बच्चा प्रोड्यूस कर पाएगा, एक मछली बहुत सारे अंडे दे सकती है, तो दैट इज रिप्रोडक्टिव एबिलिटी। अब अगला सुनो, अब क्या होता है ना कि एक ऑर्गेनिज्म के अंदर कभी-कभी जेनेटिक वेरिएशन होता है जिसको हम म्यूटेशन भी कहते हैं, are responsible for formation of new species from the earlier one. जैसे मान लो ये रेड कलर के कुछ बिटल्स थे, इससे ग्रीन बिटल्स आ गए due to genetic changes, mutation हुआ, और ये ग्रीन से शायद आगे चल के ब्लू हो सकता है due to mutation, genetic variations के कारण। इसके अलावा कभी-कभी ज्योग्राफिकल बैरियर भी आ जाता है, ठीक है, तो जियोग्राफिकल और reproductive isolation also leads to speciation. जैसे मान लो कि ये जो हमारे रेड वाले कुछ बिटल्स है वो ये ब्लू वाले बिटल्स से सेपरेट हो गए, क्यों? क्योंकि बीच में नदी बन गई, बाढ़ आया था और बीच में नदी बन गई। अब ये आपस में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में एक रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन आ गया या फिर एक जियोग्राफिकल आइसोलेशन आ गया, इसके कारण भी एक नया स्पीसीज बन सकता है। एकदम सिंपल। स्पीशिएशन के बारे में मैंने बहुत सारी चीजें यहाँ पे लिख दी है, इतना ही तुम्हें एग्जाम के लिए याद करना है, नोट्स तुम्हें पूरा का पूरा नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये वाला टॉपिक होता है हमारा खत्म। अब हमारा फाइनली एक टॉपिक बच गया ह्यूमन इवोल्यूशन, जिसको अब हम पढ़ेंगे। फाइनल टॉपिक है हमारा ह्यूमन इवोल्यूशन। देखो सात करोड़ साल पहले ऐसा माना जाता है कि लास्ट डायनासोर के स्पीसीज खत्म हो गए थे और वहां पे एक श्रू लाइक एंसेस्टर से कुछ monkey like organisms, monkey like animals develop हुए थे। अब ये जो मंकी लाइक तुम्हारे एनिमल्स थे, ये चार करोड़ ईयर्स एगो इनका जो क्या था कि इनका जो टेल था, ठीक है, वो मंकी लाइक एनिमल्स के ये धीरे धीरे डिसअपियर होने लगे एंड uh, इनका जो ब्रेन था वो इनलार्ज हुआ, जो हैंड्स थे वो और इंप्रूव हुए और ये थोड़े ape like ape like animals इससे इवॉल्व हुए थे, जिसका नाम था इजिप्टोपिथेकस फोर करोड़ ईयर्स एगो।
इसके बाद अगर हम थोड़ा सा और फास्ट आते हैं, 2 करोड़ ईयर्स एगो के बारे में बात करते हैं, तो evolution of old species of the apes seems to be occur in a different way. इनका जो पुराने जो ओल्ड स्पीसीज थे एप्स के, उनके इवोल्यूशन थोड़ी अलग तरीके से हुई। ये हाथों का ज्यादा इस्तेमाल करते थे कोई काम करने के लिए या फिर खाना खाने के लिए। और अफ्रीका में अचानक से ड्राई वेदर के कारण सारे पेड़ पौधे सूख गए थे, तो इनको जमीन पे आके रहना पड़ गया। और जब जब ये जमीन पे रहते थे तो क्या होता था, आसपास से कोई जानवर इन पे अटैक ना करते, इसके लिए बार बार ऐसे उठते थे। तो ऐसे जब उठते थे तो इनका जो कमर का हड्डी वो धीरे धीरे सीधा होने लगा और इनके जो हैंड्स थे वो ज्यादा फ्री हो गए इस्तेमाल करने के लिए। ये 2 करोड़ ईयर्स एगो जिनकी मैं बात कर रहा हूं, इनका नाम है ड्रायोपिथेकस। अब अगर मैं बात करूं 1 करोड़ ईयर्स पहले की, तो यहां पे हमें फर्स्ट रिकॉर्ड मिलता है ह्यूमन लाइक एनिमल का, जिसका नाम है रामापिथेकस। ये नॉर्थ इंडिया और ईस्ट अफ्रीका में पाया गया था। ये ज्यादा ह्यूमन की तरह था और कम एप की तरह था। थोड़ा सा और आगे जाते हैं, 40 लाख ईयर्स एगो, तो हमें एप्स जो थे उनका साइज बढ़ने लगा और वो ज्यादा इंटेलिजेंट हो रहे थे, और इस तरीके से शायद ape of South Africa exist किए होंगे, जिनका नाम हम ऑस्ट्रेलियोपिथेकस बोल के भी बुलाते हैं इनको, ठीक है। अगला जब हम बात करें तो 20 लाख ईयर्स एगो, 20 लाख ईयर्स एगो स्किल्ड ह्यूमंस डेवलप होने लगे थे। ये छोटे छोटे से वेपन्स बनाते थे और कुछ कुछ अलग अलग इंस्ट्रूमेंट बनाते थे। इनका नाम था होमो हैबिलिस और ये पहले, पहले मेंबर थे होमो जीनस के। अगर हम आगे बात करते हैं 15 लाख ईयर्स एगो के बारे में, तो man walking with erect posture develop हुआ था, इवॉल्व हुआ था मतलब, और इनका नाम था होमो इरेक्टस। और ये सब माना जाता है कि ये चाइना और इंडोनेशिया में एग्जिस्ट करते रहे होंगे। अगर उससे थोड़ा सा और आगे जाए और हम बात करें तो इवोल्यूशन जो अपराइट मैन, मतलब जो सीधा खड़ा रख सकता है इंसान का, ठीक है, continued in the direction of developing its brain, उसका ब्रेन डेवलप होने लगा for the period of like 1 lakh years and meanwhile it discovered fire, और मीनवाइल उसने फायर भी डिस्कवर कर लिया था। अब अगर मैं 1.5 लाख ईयर्स एगो की बात करता हूं तो ये एक इंसान था, इस प्रकार की इवोल्यूशन हुई थी, जिसका नाम था नेंडरथाल, और ये पहला एग्जाम्पल है वॉइस मैन का, मतलब समझदार आदमी, इंटेलिजेंट आदमी का ये पहला एग्जाम्पल है। क्यों? क्योंकि ये केव्स में रहता था और ये ग्रुप्स बना के ट्राइब्स में भी रहा करता था। थोड़ा और आगे जाते हैं, 50,000 ईयर्स एगो तो हमारे पास क्रो मैग्नॉन मैन था, जो कि इवॉल्व हुआ था। Cro Magnon man evolve and afterward evolution have been very faster than earlier, मतलब यहां से जो इवोल्यूशन है वो थोड़ा और तेज हुआ एज कंपेयर टू पहले, ठीक है। ये उसका फोटो है। और अगर 10,000 ईयर्स एगो की बात करूं तो एग्रीकल्चर स्टार्ट हो गया और मैन कैटल्स रियर करता था, मतलब पालन पोषण करता था कैटल्स का, और सिटी स्टैब्लिश हुए, कल्चरल डेवलपमेंट होने लगा था उस टाइम में। और अगर मैं 5000 ईयर्स अगर की बात करूं तो writing, art of writing was invented और 400 years ago modern science emerged. तो इस तरीके से अगर हम आगे जाते हैं 200 इयर्स एगो, तो हमें पता चलता है कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी वाज एस्टैब्लिश्ड और आगे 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 इवोल्यूशन होता चला गया। अब मुझे पता है ये सब जितना फास्ट फॉरवर्ड मैंने तुम्हें बताया उतना जल्दी तुम्हें याद नहीं होगा, इसलिए एक टाइमलाइन दे दिया मैंने तुम्हें।
ये टाइमलाइन पार्थ मोमाया सर से इंस्पायर्ड है, we are very good friends, ठीक है। तो आप इस ह्यूमन इवोल्यूशन टाइमलाइन का इस्तेमाल कर सकते हो, यहाँ पे सारी चीजें लिखी हुई हैं और एक एक करके तुम याद कर सकते हो। सिंपली तुम्हें ये देखना है कहानी अगर तुम्हें समझ में आ गई और तुम्हें यही डेटा याद रखना है, ओके। तो यहाँ पे वो टाइमलाइन पूरा का पूरा है, तुम इसका प्रिंट निकाल लेना या फिर नोट्स तुम डाउनलोड कर सकते हो। 22 question, this is the last question. First example of voice man is Neanderthal, Neanderthal. True या फॉल्स, तुम्हें नीचे कमेंट में आंसर बताना है। और अगर ये वीडियो मतलब ये पूरा का पूरा चैप्टर अगर अच्छा लगा होगा और अगर तुम चाहते हो कि मैं ऐसे और भी चैप्टर्स अपलोड करूं तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। अगर तुमने पूरा चैप्टर देखा है तो नीचे लिख देना मचाएंगे, मतलब जब एग्जाम आएगा तो इस चैप्टर को पूरी तरीके से मचा देंगे। कुछ क्वेश्चंस दिए थे उनको तुमने सॉल्व कर लिया होगा ऑफकोर्स। वीडियो अच्छा लगा है तो इसको शेयर करना। देखो ये चैनल एक्सपोनेंशियली तभी ग्रो कर सकता है जब तुम इसको शेयर करोगे। मैं ऐसे और भी वीडियोस डालते रहूंगा। साथ ही साथ हमारा एक चैनल है इजी लर्निंग, उस चैनल पे मैं सोच रहा हूँ कि इन्हीं सबको टॉपिक टॉपिक वाइज करके इन वीडियोस को डाल दूं। यहाँ पे तो Oneshot डाल रहे हैं, तो आपका क्या राय है इस पे मुझे जरूर बताना। चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा नोट्स और जो भी चीजें इससे रिलेवेंट है वो सब, तो आप उसको डाउनलोड कर लेना। और हमारे Telegram ग्रुप को जरूर ज्वाइन करना जिसपे आपको बाकी सारी चीजें अपडेट्स मिलेंगी। Subscribe and share to this video, subscribe to the channel. Thank you so much, happy learning.